नमस्कार दोस्तों, आज के इस UPSC terminology सीरीज में हम एक नया टर्म सीखेंगे, forum shopping. F O R U M, forum, उपभोक्ता फोरम वाला फोरम है ये, Forum shopping। तो सबसे पहले इसका MCQ सॉल्व करेंगे, क्या संभावित MCQ से बन सकता है। Forum shopping से संबंधित कथनों पर ध्यान देना है, बताना है। पहला कथन है, इसका तात्पर्य ऐसी अदालत के चयन से है जहां से अधिवक्ता अथवा वादी के पक्ष में फैसला आ सकता है। दूसरा है, किसी भी वाद में संबंधित वकील का हाई कोर्ट न जाकर पीआईएल द्वारा सीधे सुप्रीम कोर्ट या उच्चतम न्यायालय चले जाना Forum shopping के दायरे में आता है। इसको पॉज करके आप ध्यान से पढ़ सकते हैं, एक बार हम फिर से रिपीट कर देते हैं। Forum shopping से संबंधित कथनों पर ध्यान दें। इसका तात्पर्य ऐसी अदालत के चयन से है जहां से अधिवक्ता अथवा वादी के पक्ष में फैसला आ सकता है। दूसरा है, किसी भी वाद में संबंधित वकील का हाई कोर्ट न जाकर हाई कोर्ट न जाकर पीआईएल के द्वारा सीधे सुप्रीम कोर्ट चले जाना Forum shopping के दायरे में आता है। इसमें बताना है कितने कथन सही हैं। तो क्या ए है केवल एक, सी एक और दो दोनों, बी है केवल दो और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो पॉज करके आप इसको अपना आंसर दें। ये हो सकता है कि ये आ जाए इस Forum shopping एग्जाम में, आप पूछ सकता है। क्यों पूछ सकता है? क्योंकि अभी हाल ही में सीजेआई ने, जो भारत के सीजेआई हैं D Y Chandrachud, D Y Chandrachud, तो इन्होंने एक मतलब एक किसी वाद में इन्होंने कहा कि जो केस चल रहा था तो उसमें उन्होंने कहा कि वो Forum shopping की निंदा करते हैं और Forum shopping को वो अलाउ नहीं करेंगे। तो अब ये देखते हैं कि ये है क्या Forum shopping. Forum shopping है जब कोई अधिवक्ता अथवा वादी अपने केस को जानबूझकर किसी विशेष जज या न्यायालय में ट्रांसफ़र कराने का प्रयास करता है और उन्हें लगता है कि निर्णय उनके अनुकूल हो सकता है। आप ये कई बार देखते होंगे कि लोग, जैसे दिल्ली हाई कोर्ट में कोई केस चल रहा है, दिल्ली हाई कोर्ट में, अब वो दिल्ली हाई कोर्ट से उसको ट्रांसफ़र करा के चाहते हैं कि वो दिल्ली के सुप्रीम कोर्ट में केस कर, करना चाहते हैं, या कि फिर दिल्ली हाई कोर्ट से ट्रांसफ़र करा के वो यूपी के हाई कोर्ट या इलाहाबाद हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र कराना चाहते हैं। तो कई बार होता है कि अधिवक्ता लोग जज लोगों से भी साठगांठ किए रहते हैं, तो चाहते हैं कि हमारे मनपसंद का जज रहे तो निर्णय उनके अनुकूल हो जाए। तो इसमें ध्यान रखना है, जब कोई अधिवक्ता या वादी, वादी भी इसमें ट्रांसफ़र करा सकता है, अधिवक्ता या वादी अपने केस को जानबूझकर किसी विशेष जज या न्यायालय में ट्रांसफ़र कराने का प्रयास करता है और उन्हें ऐसा लगता है कि निर्णय उनके अनुकूल हो सकता है, तब उसे कहते हैं Forum shopping.
इसी से, इसीलिए डी वाई चंद्रचूड़ जी ने इसको मना कर दिया कि वो Forum shopping की अनुमति नहीं दी। उनके पास एक केस आया था कि अब जज, मतलब जज की बेंच चेंज करने के लिए उनके पास केस आया था कि उनके केस को एक जज की बेंच, इस जे, ए जे मान लेते हैं ए कोई जज की बेंच है, इससे ट्रांसफर करने के लिए बी जज की बेंच से, तो उन्होंने मना कर दिया कि इससे, इससे दिक्कत क्या है उनको देख लेते हैं। इससे दिक्कत क्या है, एक तो इसमें दूसरे पक्ष के साथ अन्याय हो सकता है, दूसरे पक्ष के साथ अन्याय की संभावना है। कैसे अन्याय हो सकता है, जैसे मान लेते हैं कि कोई भाई बाहुबली टाइप का आदमी है तो वो जज लोगों से साठगांठ करके सेलेक्ट कर लेगा अपने जब मन, अपने मन मुताबिक जज, तो दूसरा पक्ष तो कमजोर रह जाएगा ना, तो वो इससे क्या होगा, समान न्याय तक पहुंच का सिद्धांत अधूरा रह जाएगा, उसमें बाधा आएगी। और एक क्या इससे दिक्कत हो सकती है, कुछ पीठों पर अत्यधिक बोझ हो सकता है, कुछ पीठों पर अत्यधिक बोझ, अत्यधिक बोझ हो सकता है। अब क्या कि हो सकता है कि सभी लोग सेलेक्ट करेंगे नहीं हम उसी पीठ में केस अपना चाहते हैं जिसमें सीजेआई हो, तो ऐसे न्यायिक बोझ भी तो बढ़ सकता है और न्यायिक प्रक्रिया में बाधाएं भी आ सकती हैं। तो यह न्यायिक प्रक्रिया में बाधा, ये भी एक ऑप्शन हो सकता है, न्यायिक प्रक्रिया में बाधा या हस्तक्षेप, और इससे न्यायालय की विश्वसनीयता पर भी प्रभाव पड़ेगा, न्यायालय की विश्वसनीयता पर भी प्रभाव पड़ता है। तो ये सारी Forum shopping के मतलब चिंताएं हैं कि इससे ये सब हो सकता है। अब एक इम्पॉर्टेंट बात और होती है कि इससे संबंधित सुप्रीम कोर्ट ने कुछ निर्णय दिए हैं, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने मिलके, तो इनको देखना जरूरी है क्योंकि ये अभी लेटेस्ट में 2023 में भी एक केस था, 2022 में भी एक केस था, इसे 2017 में भी था और इसके पहले 1988 में एक केस था। तो इनके बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं, पर नाम इनके एक बार दिमाग में रखना आवश्यक हो जाता है। तो पहला केस था चेतक कंस्ट्रक्शन लिमिटेड बनाम ओम प्रकाश मामले में। चेतक कंस्ट्रक्शन लिमिटेड बनाम ओम प्रकाश मामले में ये 1988 में ये मामला आया था और इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि वादी को फोरम अपनी पसंद से, मतलब अपनी पसंद का अनुमति नहीं दी जा सकती, मतलब फोरम की पसंद का, फोरम की पसंद का, पसंद की अनुमति नहीं दी जा सकती, अनुमति नहीं दी जा सकती, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने कहा था चेतक कंस्ट्रक्शन बनाम ओम प्रकाश मामले में 1988 में ही कहा था।
फिर एक केस आया भारत संघ बनाम सिप्ला लिमिटेड। सिप्ला लिमिटेड ये दवाई की कंपनी है, मेडिसिन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है सिप्ला। तो भारत संघ बनाम सिप्ला लिमिटेड 2017 के मामले में भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि Forum shopping के मतलब पहले तो जज को केस ट्रांसफर करने से पहले ये चेक कर लेना चाहिए एक एक बेंच से दूसरी बेंच की ओर कि क्या जो वादी चाहता है या वकील चाहता है कि केस हमारा ट्रांसफ़र किया जाए तो क्या वो जेन्युइनली चाह रहा है, जेन्युइनली न्याय की मांग के लिए चाह रहा है या कि फिर वो अपनी चालाकी या कोई रणनीति दिखा रहा है। तो ये पहले जज को चेक कर लेना चाहिए, ऐसा कहा था भारत संघ बनाम सिप्ला लिमिटेड में। तीसरा केस आया था विजय कुमार घई बनाम पश्चिम बंगाल राज्यवाद, ये लेटेस्ट है 2022 में है। तो इससे हो सकता है कि नाम दे दे विजय कुमार घाई बनाम पश्चिम बंगाल राज्य किसके मतलब किससे संबंधित है, ऑप्शन दे दे Forum shopping और न्यायिक सक्रियता, और ऑप्शन दे दे स्वतंत्रता, ऑप्शन आर्टिकल 21 को लगा के रख दे। तो कुछ भी इसमें असीम संभावनाएं हैं। UPSC दैत्य है क्वेश्चन बनाने में, उससे निर्दयी कोई नहीं है, तो कुछ भी क्वेश्चन बना सकता है, हमको उसके लिए प्रिपेयर्ड रहना। तो विजय कुमार घाई बनाम पश्चिम बंगाल राज्यवाद में भी सुप्रीम कोर्ट ने यही कहा कि कानून में इसकी कोई मंजूरी नहीं, किसकी, Forum shopping की, Forum shopping की कानून में कोई मंजूरी नहीं है और इसकी कोई सर्वोच्चता भी नहीं है कि Forum shopping की ही जाए, तो इसमें भी मना कर दिया। और डॉक्टर खैर उन निसा और अन्य, इसमें और लोग भी थे, खैर उन निसा और अन्य वर्सेस जम्मू एंड कश्मीर राज्य, ये भी लेटेस्ट है 2023 का ही है ये। तो इसमें तो सुप्रीम कोर्ट ने फिर जुर्माना भी लगा दिया, जो लोग फोरम, Forum shopping में, जो लोग Forum shopping में संलग्न थे, Forum shopping में जो लोग संलग्न थे तो उन पे जुर्माना लगा दिया, एक कदम आगे बढ़ के, बस हिदायत नहीं दी, इसमें जुर्माना भी लगा दिया। तो ये केस हैं चेतक कंस्ट्रक्शन बनाम ओम प्रकाश मामले, भारत संघ बनाम सिप्ला, विजय कुमार घाई बनाम पश्चिम बंगाल राज्य और डॉक्टर खैर उन्नीसा जम्मू कश्मीर। तो ये दो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ये अभी हाल ही के केस हैं, विजय कुमार घाई और डॉक्टर खैर उन्नीसा जम्मू कश्मीर वाला। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा अपना, वरना इसमें लौटते हैं। तो इसका तात्पर्य एक ऐसी अदालत के चयन से है जहां से अधिवक्ता अथवा वादी के पक्ष में फैसला आ सकता है, तो ये कथन सही है। दूसरा कथन है किसी भी वाद में संबंधित वकील का हाई कोर्ट न जाकर पीआईएल द्वारा सीधे उच्चतम न्यायालय चले जाना Forum shopping के दायरे में आता है, तो ये कथन भी सही है। कैसे सही है, जैसे Forum shopping का मतलब तो अपने मनपसंद का जज या कि फिर न्यायालय चुनना है, तो अगर हाई कोर्ट ना जाके वही दिल्ली, जब मान लेते हैं कि दिल्ली हाई कोर्ट किसी को कोई ऐसा केस है कि जो हाई कोर्ट में भी सॉल्व किया जा सकता है, तो लेकिन वादी क्या करता है कि वो डायरेक्ट पीआईएल करता है, नॉर्मल प्रक्रिया के तहत नहीं, वो पीआईएल के तहत अपना केस दायर करवाना चाहता है और पीआईएल डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं पीआईएल के द्वारा, तो वो सुप्रीम कोर्ट जाना चाहता है तो वो जो पारंपरिक प्रक्रिया है उसको फॉलो ना करके पीआईएल के द्वारा सीधे सुप्रीम कोर्ट चला जाता है। तो ये भी Forum shopping का ही मामला होगा, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने इसको कहा है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसके दोनों सही हैं, एक और दो दोनों सही हैं।